तो हम मेन लगन में सनी की महादसा के बारे में बात कर रहे थे सनी जब आपके मेन लगन की कुंडली में विभिन भाव में इस्तित होते हैं तो अपनी महादसा के दुरान आपको किस परकार के परिणाम दे सकते हैं इस वीडियो में दसम भाव के बारे में बात करेंगे अगर आपके मेन लगन की कुंडली में धनू रासी में दस्वे भाव में सनी इस्तित होते हैं और जब इनकी दसा आपको आती है तो किस परकार के प्रेणाम रहेंगे आप लोगों के लिए देखिए आपका लगन है वो गुरू का लगन है और जो दस्वा भाव है वो भी गुरू के पास ही है और इवन ये गुरू की मुल्ट्रिकॉंड रासी भी है तो अब गुरू की जो प्लेस्मेंट है आपके चार्ट में उसका भी बहुत बड़ा रोल रहने वाला है सनी महाद होगा देखिए धनू तो रासी है लेकिन अब सनी और गुरू का अगर समंध देखेंगे तो न्यूट्रल समंध है तो यहां सनी आपको ज्यादतर केस में फाइदा ही करेंगे सनी आपके चार्ट में 11 और 12 भाव के श्वामी है तो ज्यादतर केस में आपको धनलाब हो गई होगा अपने कैरियर में इसके साथ आपको एक अच्छा मानसमान या रेपोटेशन वाला फेज भी अपने लाइफ में देखने को मिलेगा सनी का यहां इस्तित होना आपको आपके कैरियर के लिए बहुत ही ज्यादा सीरियस करेगा और आप अपनी डॉमेस्टिक लाइफ की जो भी responsibilities हैं उनको भी आप पूरी तरिके से सिरियसरी लेंगे सनी का यहां इस्तित होना दिखाता है कि जातक के कैरियर में बहुत बड़े कोई उतार से डावा आने की जो उमीद है वो आपको नहीं करने चाहिए बलकि आपको कैरियर में ज्यादा से ज्यादा stable life की तरफ द जुनना है उसके बाद कैरियर में आगे बढ़ना है और कैरियर के लिए कोई भी नई प्लानिंग करनी है तो लेकिन यहां अब आपके ज्यान का जो महत्व है या ज्यान की भूमी का वो सबसे ज्यादा रहने वाले और यह धनूरासी है जो की higher knowledge को represent करती है इसलिए आप आपकी जो qualification है उसके according तो साइद आप अपना job प्राप्त नहीं कर सकें कहीं न कहीं आपकी qualification से कम ही आपके पास job होगा उसके according जो प्राप्त नहीं करने से आप बहुत बार नाखुस भी रहेंगे लेकिन कहीं न कहीं आप career में बहुत सारी नई समावनाओं को खोज सकेंगे और अपने काम पर ज्यादा से ज्यादा फोकस्ट रह सकेंगे अब क्यूंकि सनी करमकारक है और करमकारक होने के विए से ऐसा सनी आपको ज्यादा से ज्यादा आपके career पर फोकस करवाएगा तो ऐसे में कभी कभी अपने colleagues के साथ अपने boss के साथ आपके relations बिगरने की सम्भा सम्भावना भी रहेगी लेकिन वास्त में आप अपने सारी की सारी जिम्मेदारियों को पूरा करेंगे और आप बहुत कुछ यहाँ ज्यादा expect ना करें सनी की placement है तो अगर यहां सनी वक्री स्थितिय में होते हैं तो आपके career में बहुत ज्यादा growth होने के संभावना जिसे कहीं न कहीं आपको धनलाब करवाएगा और आपको अच्छे reputation या मानसमान भी देगा लेकिन यह सब आपकी life में तुरंत नहीं होने वाला है आपको काफी ज्यादा समय लग सकता है यहां पर क्योंकि एक तो गुरू भी ऐसे ग्रह हैं जो काफी धिरे-धिरे result देते ह है कि सनी बहुत ही ज्यादा slow result देने वाले हैं अगर लेकिन यहां सनी बहुत ही ज्यादा strong इस्तिति में हैं बलाबल के साथ बैठें तो उतना ही ज्यादा delay होने की भी संभावना आपके carrier में रहेगी अब ऐसा जो सनी होगा आपको ज्यादतर आपके काम से gain देगा क्योंकि लेकिन ये gain अब आपकी hard work पर depend करएगा आप कितना ज्यादा मेह नत कर सकते हैं और कितना ज्यादा focus अपने carriermore कर सकते हैं सनी की दसा की दोरन तो सफलता मिलने की संभावना आपको ज्यादा रहेगी और ज्यादा जल्दी संभावना रहेगी कहीं न कहीं कि आप जो भी टार्गेट लिये हैं उसका आप एच्चिव कर सकें यहाँ पर जुपिटर का रोल इसलिए भी बहुत एहम है क्योंकि लगनेश भी वो खुद ही है ऐसे में आप जुपिटर से समन्दित जो भी आपका ग्यान है जो भी आपकी मैचुरिटी है आपको जो भी स्किल है उनका पूरा-पूरा आप यूज करें सनी दसा के दुरान इसके सासाथ कभी-कभी अपने बोस के साथ आपको बहुत ज़्यदा खराब विवार का सामना करना पड़ सकता है लेकिन फिर भी आपके सामने कितने भी मुस्किले आएं आप उन सारी मुस्किलों से निकल सकेंगे और एक प्रोपर रास्ता अपने लिए कैरियर में बना सकेंगे अब यहां हम सनी की दृष्टियों की बात भी कर लेते हैं सनी सबसे पहले आपके बारवे भाव को एस्पक्ट करेंगे बारवा भाव इनका खुद का ही भाव है ऐसे में बहुत ज्यादा संभावना है कि आप या तो विदेश यात्रा करेंगे अपने कैरियर को लेकर या इवन आप विदेश में सेटल भी रह सकते हैं बहुत लंबे समय तक सनी दसा की दुरान शुरुआत में आपको काफी ज़दा डिफिकल्टी रहेगी चाहे आप विदेश यात्रा कर रहे हैं चाहे आप अपने कैरियर के मामले में कोई डिसिजन लेने जा रहे हैं लेकिन धीरे धीरे ऐसा सनी आपकी लाइफ को काफी ज़दा stability की तरफ लेकर चला जाएगा तो यहाँ पर आपके उतनी ज़्यादा growth एक समय बाद होने की संभावना नहीं रहेगी लेकिन आपका जो hard work है आपकी जो महनत है उसकी requirement आपको हमेशा ही रहने वाले अब आप अपने काम को कितना ज़्यादा seriously लेंगे और कितना अच्छे से उस काम पर focus कर सकते हैं इस वज़े से ही बस आपकी सफलता का निर्धार्ण होगा कही न कहीं अब सनी जब बारवे भाव का aspect कर रहे हैं तो विदेश यात्रा में काफी ज़्यादा देरी हो सकती है इससे कही न कहीं आपकी domestic life disturb हो सकती है क्योंकि बारवा भाव आपके bedroom का भी है और आपके creativity का भी है तो कही न कहीं आप अपनी creativity या अपनी छमताओं का भी कभी कभी पूर्ण इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे ऐसा सनी वास्त में आपके लिए विदेश के दरवाजे खोल सकता है और विदेश के थुरू भी आपको काफी सारी income दे सकता है लेकिन उसके लिए आपको एक तो proper planning करने पड़ेगी और आपको सही decision सही समय पर लेना पड़ेगा इसके साथ आपको कभी भी मेहनत करने से जी नहीं चुराना यहां पर अब देखे धनुरासी है और धनुरासी में जब भी सनी इस्तित होती है और अगर बारवे भाव को सनी एसपक्ट कर रहे हैं तो कई न कई थोड़ा सा धार्मिक या आध्यात्मिक परवर्ती भी आपमें डवलप होने के संभावना है इसके साथ आप अपनी लर्निंग्स पर भी जादा से जादा फोकस करिएगा सनी महादसा के दोरान जितना अच्छी आपके लर्निंग्स होंगी आपके सीखने की परवर्ती होगी उतना ही अधिक आपको सफलता मिलने की जो संभावना वो बढ़ जाएगी उसके बाद सनी आपके फोर्थ हाउस को यहाँ से एसपक्त करेंगे फोर्थ हाउस उनका मित्र का गर है बुद्ध का इसलिए यहाँ घर से समंदित जो भी काम है उनके परती भी आप अपनी जिम्मेदारी को निभाने वाले होंगे बट मोस्ट ली आप अपने कैरियर को लेके ही सबसे ज्यादा फोकस्ट नजर आएंगे तो कभी-कभी अपने परिवार या घर की विज़े से थोड़ा सा आपको चिंता भी रह सकती है लेकिन फिर भी आप अगर थोड़ा सा विध्यान दे अपने घर परिवार के या घरेलू कारियों पर तो आप बहुत अच्छा काम कर सकते हैं बट मोस्ट ली आप अपने कैरियर पर ज्यादा फोकस्ट रहेंगे इस महादसा के दोरन इसके साथ आपको माता पिता के साथ काफी ज़दा मतवेद देखने को मिल सकत हैं और अगर ऐसी दसा आपको थोड़ा सुरुवाती एज में आ जाती हो तो सुरुवाती एज में आपको ज्यादा केर चाहिए होगी अपने परिवार की तरफ से इसी प्रकार से सनी का दृष्टी आपके साथवे भाव पे रहेगा साथवे भाव पे दृष्टी होने से लगों की साथ बहतर तरीके से इंट्रेक्शन में आपको मदद मिलेगी पार्टनर्सिफ में मदद मिलेगी अगर आप कोई बिजनेस वगारी भी साथ में सटार्ट करना चाते हैं क्योंकि यहाँ पEXम इस पर्कार की इस्तिति में हैं और अगर वो डिउटल साइन को ही ऐसक कर रहें तो कहीं न कहीं आप अपने लिए थोड़ा बिजनेस की संभावना भी तलास सकते हैं लेकिन अब आप कितना ज्यादा मेहनत कर लेंगे कितना ज्यादा कर लेंगे और कितना ज्यादा किसी काम को अप हैंडल कर लेंगे अच्छे से उस आपकी परवर्ति पर आपकी सोच पर सबकुस्ट करेगा अब यहां पर सनी का सेवन्थाउस को देखना कहीं न कहीं आपकी सोचल इमेज या आपकी पब्लिक मेज्च को डिसाइड करेगा तो public image बहुत ज़्यादा अच्छी होने के chances हैं आप बहुत ही ज़्यादा एक विद्वान विक्ति के रूप में या एक बहुत ही skilled विक्ति के रूप में पहचाने जाएंगे अब इसके साथ क्योंकि आपके जो बुद्ध के दोनों भाव है उनको sunny aspect कर रहे हैं तो बुद्ध की placement पी काफी ज़्यादा मेटर करेगी आपके चार्ट में अगर बुद्ध बहुत अच्छी स्थिति में हैं तो आप अपने 4th house और 7th house से समंधित कारियों को भी काफी अच्छे से handle कर लेंगे अब यहां पर आपकी age का बहुत बड़ा role होगा आपकी मान लीजिए ये दसा 5-10 साल के आयो में 15 साल के आयो में अगर start होती हो तो उस समय आपको घर परिवार से थोड़ी ज़्यादा caring चाहिए होगी और आपको चाहिए होगा कि आपके जो माता-पिता हैं वो आपको बहतर सेवाईं दे सकें सुवीधाईं दे सकें परिवार में या अपनी education को शुरू करने के लिए आपको एक बहतर माहोल दे सकें परिवार में इसके साथ सुरुआत में आपकी जो learning process वो काफी ज़्यादा slow रह सकती है लेकिन दीरे दीरे आपका मन काफी ज़्यादा strong होता चला जाएगा और आप में थोड़ी maturity भी आती चली जाएगी अगर ऐसी दसा थोड़ी early age में आ जाती है तो ये बहुत सारे नए अनुभव दे सकती है अपने घर परिवार को लेकर और अपनी जिम्मेदारियों को लेकर अगर ऐसी दसा आपको 25 की age के बाद कभी भी या 30 की age के बाद आती हो लगबग तो ऐसे में आपके केरियर में आप बहुत सारी नए संभावनें खोज सकेंगे और केरियर में बहुत ज़्यादा बहुतर कारिये कर सकेंगे तो अब आपका केरियर बहुत ज़्यादा अच्छा होने के चांसेज है अगर ये दसा 30 या 25 की age के आसपास start होती हो क्योंकि इस दसा में जो ज़्यादतर आपको result मिलेंगे वो लगवग इस दसा के end तक मिलेंगे अब ऐसी दसा किसी भी जाब तक को अगर मान लीजिए mid age में आती है जिसे की 30 या 35 की age में तो आपके foreign settle होने की ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है रहेंगी और आपके काम पर focus होने की संभावना है ज़्यादा रहेंगी तो कहीं न कहीं अपने घरेलू जो काम हैं उनको थोड़ा सा आप समय इस समय कम दे सकेंगे इसके साथ आपका जिबन साती की साथ भी कुछ मामलों को लेकर मनमुटाव रह सकता है या साइध आप उनको पूरा समय ना दे पाएं अब सनी का यहाँ पर रोल आपकी लाइफ में बहुत बड़ा होगा अगर ये दसा आपको बहुत लेट एज में आते हैं जैसे कि 50 की एज में या 45 की एज के बाद में ऐसे में आपकी पब्लिक छवी या पब्लिक इमेज सबसे ज़्यादा परभावित होगी तब आप एक बहुत ही मेचर इंसान के तोर पे सामने आएंगे तो ऐसे में घर परिवार का जो साथ है वो भी आप तहीं न कहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं और आपको ये चाहिए कि आप अपनी जो पब्लिक छवी या उसको बहतर से बहतर करें अब इस से पहले सनी की दसा से पहले आपने गुरु की दसा भोगी है और उस समय आपने जो भी काम करे हैं जो भी आपने किसी भी प्रकार का कैरियर में अगर काम करा हैं तो उसका प्रभाव भी अब आपकी social image पर या public image पर पड़ेगा अब यहाँ पर 10 वे और 7 वे भाव दोनों को ही सनी एक साथ कहीं न कहीं connect कर रहे हैं इसलिए आपकी public छवे पर थोड़ा सा भी आपका जो काम है थोड़ा सा भी आपका जो effort है उसका बहुत बड़ा प्रभाव पढ़ने वाला है तो ऐसे में सनी आपको अपने खुद के देश में या किसी भी other country में ज्यादा से ज्यादा success दे सकते हैं